नमस्कार आपने देखने शुरू कर दिया है दाएंगल और मैं हूँ आपकी स्ताथ छवियवस्ती दोसर राजस्थान में कॉंग्रेस के बीच जो आपसी मनमुटाव है वो किसी से छिपा नहीं है लेकिन इसी बीच अब बीजेपी में कौन होगा मुख्यमंत्री का खेल भी तेस हो गया है बीजेपी के नेता प्रतिपक्ष गुलापचंद कटारिया का एक बयान आया उस बयान के आने के बाद तो मानो जो बीजेपी के आपसी रार है उसमें और गर्मा हटा गई क्या है पूरा मामला देखिए हमारी खास रिपोर्ट विधायक हैं और संसद ये बोर्ड ही मुख्यमंत्री तै करता है वसंद्र राजे के समर्थन में आ रहे विधायक और पूर्व विधायकों के बयान पर कटारिया ने ये भी कहा कि मुख्यमंत्री बनाने का सीजन अभी नहीं आया है और नहीं चुनावों की तारीक आई है पार्टी तै करेगी किसके नित्रत में विधानसभा चुनाव लड़ा जाएगा गुलापचन कटारिया का ये बयान सीधे सीधे तोर पर सतीश पूनिया के लिए माना जा रहा है सियासी गलियारों में तो ये भी चर्चा है कि गुलापचन कटारिया ने ये बयानियों ही नहीं दिया बलकि सोच समझ कर रणनीती के तहत दिया है आपको बताने कि बीते कुछ समय से गुलापचन कटारिया और बीजेपी के जो राजस्थान के नेता हैं उनके बीच संबंद कुछ अच्छे नहीं है इसके उधारन हाल फिलाल में भी देखने को मिले थे अब जो ये नई लड़ाई शिरू हुई है मुख्यमंत्री के जहरे को लेकर अब देखना होगा कि क्या बीजेपी की इस्तिती भी कॉंग्रेस की तरह बनती है या बीजेपी इस पर नियंतरण लापाती है या फिर इस्तिती और जादा भयावे होती है इस तरह की खबरों के लिए दायेंगल देखते रहे है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए वीडियो पसंद आया है तो शेयर करना ना भूलें नमस्का